Hare Krishna. भक्त अक्सर हमसे ये प्रश्न पूछते हैं कि भगवान जो है वो Brahma विष्णु महेश ये सृष्टि के उद्गम है या इनको भी किसी ने प्रकट किया है या इनको उत्पन्न किया है। तो इस प्रश्न का उत्तर आज हम देना चाहते हैं कि सही मायने में इस सृष्टि के रचना के स्रोत हैं भगवान श्री कृष्ण। भगवान श्री कृष्ण के बारे में ब्रह्मा जी ने अपनी ब्रह्म संहिता, जो सृष्टि के प्रथम जीव हैं, उसमें कहा है, ईश्वरम परम कृष्णा सतचित आनंद विग्रह। भगवान श्री कृष्ण सतचित और आनंद के बने हुए हैं। अनादिर आदिर गोविंदम सर्व कारण कारणम। अनादिर आदिर मतलब भगवान जो है वो आदि भगवान है। आदि मतलब इसका इंग्लिश में अगर शब्द देखें तो आदि का अर्थ होता है बिगनिंग। सबसे प्रथम अवतार जो है वो है भगवान का बलराम अवतार। भगवान बलराम जी के रूप में प्रकट होते हैं। और फिर बलराम जी से आगे चलकर चतुर्व्यूह विष्णु प्रकट होते हैं, जिसमें वासुदेव, संकर्षण, अनिरुद्ध और प्रद्युम्न, ये चार प्रकार के अवतार आते हैं जिसे चतुर्व्यूह विष्णु कहते हैं। और इसके बाद में जो संकर्षण है वो अपने को आगे अवतरित करते हैं और उनका नाम पड़ जाता है नारायण। जैसे नारद जी को आपने देखा होगा कि वो हमेशा ही नारायण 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 का जप करते रहते हैं। तो इस तरह से ये है नारायण। और उसके बाद में नारायण अपने आप को द्वितीय चतुर्व्यूह के रूप में प्रकट करते हैं, विस्तारित करते हैं। तो द्वितीय चतुर्व्यूह में आते हैं फिर से वासुदेव, संकर्षण, अनिरुद्ध और प्रद्युम्न। तो इस तरह से ये चार हैं। फिर बाद में जो ये संकर्षण है, जो द्वितीय चतुर्व्यूह विष्णु में आते हैं, ये संकर्षण अपने आप को दो रूपों में विभाजित करते हैं। प्रथम है इनका महाविष्णु रूप और दूसरा है सदाशिव। तो ये वो वाले शिव जी नहीं जो कैलाश पे विराजमान है, ये सदाशिव हैं जो कि चतुर्भुजी रूप विष्णु है, जो कि भगवान विष्णु के अवतरित हैं और सदा ही भगवान के वैकुंठ धाम में विराजमान है। तो जो ये महाविष्णु है इनको कारणोदकशायी विष्णु भी कहा जाता है। और ये कर्ण सागर पर आप देखेंगे टीवी सीरियल्स में या चित्रों में कि वो हमेशा ही कर्ण सागर पे लेटे हुए हैं, जिस सागर के नीचे के जगत को कहते हैं प्रकट जगत और उसके ऊपर के जगत को कहते हैं अप्रकट जगत। तो इस तरह से महाविष्णु लेटे लेटे अपने शरीर से, श्वास से, उनके रोमकूप से विभिन्न असंख्य ब्रह्मांड प्रकट होते हैं और हर ब्रह्मांड में वो एंटर कर जाते हैं और हर ब्रह्मांड के अंदर वो बन जाते हैं गर्भोदकशायी विष्णु। और क्योंकि गर्भ में अगर विष्णु नहीं होंगे, जैसे कार में अगर ड्राइवर नहीं होगा तो कार इंच भी नहीं चल सकती है, ऐसे ही अगर विष्णु ब्रह्मांड के अंदर प्रकट नहीं होंगे तो ये ब्रह्मांड मूव नहीं कर सकता, चल नहीं सकता है। तो इस तरह से उसके बाद जब उनके गर्भोदक सागर पे गर्भोदकशायी विष्णु लेटे होते हैं तो उनके नाभि से एक कमल निकलता है और जिस कमल पर कौन होते हैं? स्वयं Brahma जी। शास्त्र में वर्णन है, श्रीमद् भागवतम में आता है, यस्य अम्भासि शयनस्य योग निद्रा वितन्वतः नाभि हृदय अंबुजात आसित ब्रह्म विश्व सृजामपति। विश्व की सृजन करने के लिए Brahma जी जो है वो आम्बुज कमल के ऊपर भगवान के नाभि हृदय से प्रकट होते हैं। ये भागवत में वर्णन है, नाभि से Brahma जी प्रकट हो रहे हैं। और फिर Brahma जी को कार्य दिया जाता है सृष्टि की रचना करने के लिए। और फिर Brahma जी के मानस पुत्र हैं चतुर कुमार नारद, और फिर भगवान शिव भी Brahma जी से प्रकट होते हैं, उनकी भ्रकुटी के बीच से प्रकट होते हैं। और वो प्रकट होने के बाद में रुदन करने लगते हैं, इसलिए उनका एक नाम रुद्र भी पड़ जाता है। तो इस तरह से हमें समझना चाहिए कि भगवान जब सृष्टि को विस्तारित करते हैं, इसमें आनंद लेना चाहते हैं। जैसे अगर हम कभी आनंद लेना चाहें तो हमें अकेले आनंद नहीं ले सकते, हम हमें हमेशा एक फ्रेंड चाहिए, एक मित्र चाहिए। तो इस तरह से जब एक और मित्र या फिर असंख्य जीव भगवान को अपनी सेवा के लिए चाहिए तो भगवान सृष्टि की रचना करते हैं। तो भगवान प्रथम अवतार लेते हैं तो उसमें छह प्रकार के अवतारों का वर्णन है। पहला अवतार है गुण अवतार। गुण अवतार में जो भगवान है वो प्रकट करते हैं अपने आप को तीन गुणों में, सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण। तो सतोगुण में भगवान अपने को विष्णु रूप में प्रकट करते हैं, रजोगुण में अपने आप को Brahma जी के रूप में प्रकट करते हैं और तमोगुण में अपने आप को शिव जी के रूप में प्रकट करते हैं। तो ये है भगवान के तीन गुण अवतार। और फिर दूसरा अवतार आता है मनवंतर अवतार। मनवंतर अवतार क्या? Brahma जी जब सृष्टि की रचना करते हैं तो वो भगवान से कहते हैं, भगवान मैं तो पंच तत्वों का शरीर बनाऊंगा, लेकिन इसके अंदर चलाने के लिए ड्राइवर चाहिए। तो भगवान अंश मात्र में आत्मा भेजते हैं और क्षीरोदकशायी विष्णु रूप में सभी के हृदय में भी विराजमान हो जाते हैं, क्योंकि हम भी भगवान की इच्छा के बिना चल नहीं सकते हैं। तो इस तरह से ये तीन प्रकार के विष्णु प्रकट होते हैं। तो जो ये Brahma जी हैं सृष्टि की जब रचना करते हैं तो इनका जो समय अवधि है वो है एक कल्प, और एक कल्प में होते हैं सौ वर्ष। और इन सौ वर्षों के अंदर जो आप देखेंगे बहुत ही लंबा समय है। इसमें से अगर हम बारह घंटे को समझने का प्रयास करें तो Brahma जी के बारह घंटे के अंदर एक मनु चौदह मनु बन जाते हैं, चौदह मनु जिसे मनवंतर कहते हैं। और एक मनु जो है वो इकहत्तर चतुर्युग में जाते हैं। आप कहेंगे ये चतुर्युग क्या है? चतुर्युग में सतयुग, त्रेता, द्वापर और कलयुग। कलयुग की अवधि है चार लाख बत्तीस हजार साल।
लोग कहते हैं अरे कलयुग समाप्त होने वाला है। अभी समाप्त नहीं होने वाला, अभी तो बस पांच हजार वर्ष निकले हैं। चार लाख बत्तीस हजार सालों में पांच हजार साल निकले, मतलब अभी चार लाख सत्ताईस हजार साल बाकी हैं। तो चार लाख बत्तीस हजार सालों का कलयुग, और द्वापर युग आठ लाख चौसठ हजार सालों का, और त्रेता युग बारह लाख छियानवे हजार सालों का, और सतयुग सत्रह लाख अट्ठाईस हजार वर्षों का। तो इस तरह से आप देखेंगे तैतालीस लाख बीस हजार वर्षों का एक चतुर्युग है। ऐसे इकहत्तर चतुर्युग घूमने के बाद में एक मनु की समाप्ति होती है। और भगवान अपने आप को ही अलग अलग मनु के रूप में अवतरित करते हैं। तो पहले मनु जो है उन्हें कहा जाता है स्वयंभू मनु, वो मनु के रूप में अवतरित होते हैं। तो इस तरह से ये एक अवतार है जिसे कहते हैं मनवंतर अवतार। और फिर तीसरा भगवान का अवतार है जिसे कहते हैं पुरुष अवतार। तो भगवान अपने आप को, हमने अभी चर्चा किया कि तीन प्रकार के विष्णु के रूप में अपना विस्तार करते हैं। पहला करुणोदकशायी विष्णु, दूसरा गर्भोदकशायी विष्णु और तीसरा क्षीरोदकशायी विष्णु के रूप में। और भगवान का चौथा अवतार है जिसे कहते हैं लीला अवतार। हाँ, तो भगवान की विभिन्न लीलाओं का आनंद हम लेते हैं। हाँ, तो भगवान विभिन्न युगों में अपने लीला अवतार करते हैं, जैसे रामचंद्र जी का अवतार लीला अवतार, भगवान का नरसिंह अवतार लीला अवतार, भगवान का कूर्मा अवतार कछुए के रूप में भगवान ने समुद्र मंथन किया। तो इस तरह के चौबीस अवतार जब भगवान लेते हैं उन्हें लीला अवतार कहते हैं। और फिर भगवान का पांचवा अवतार है जिसे कहते हैं युग अवतार। युग अवतार भगवान के हैं कि हर युग में भगवान अपना एक स्पेशल रूप लेकर आएंगे। तो सतयुग में जब भगवान आते हैं तो भगवान का एक स्पेशल कलर होता है, व्हाइट कलर, सफेद रंग। तो सफेद रंग में भगवान हंस अवतार लेते हैं। और भगवान जब त्रेता युग में आते हैं तो लाल रंग का एक अवतार है, जैसे यज्ञ, यज्ञ की अग्नि आप देखते हैं तो वो भगवान का अवतार है, यज्ञ अवतार। और फिर जब भगवान आते हैं द्वापर युग में तो भगवान किस रूप में आते हैं? स्वयं कृष्णस्तु भगवान स्वयं, स्वयं भगवान प्रकट हो जाते हैं। और कलयुग में भगवान आते हैं किस रूप में? भगवान आते हैं चैतन्य महाप्रभु के रूप में। इसीलिए शास्त्र में वर्णन है, श्रीमद् भागवतम में सारे अवतारों के बारे में पांच हजार साल पूर्व ही वेद व्यास जी ने लिख दिया है जो आने वाले हैं। और श्रीमद् भागवतम में सारे अवतारों का वर्णन है, वो कब कब किस समय पर आते हैं। तो उसमें कहा गया है, कृष्ण वर्णम तुषा कृष्णम संगोपांगास्त्र पार्षदम यज्ञ संकीर्तन प्राय यजन्ते ही सुमेधसा। कृष्ण वर्णम तुषा अकृष्णम, भगवान कृष्ण तो होंगे लेकिन उनका रंग कैसा होगा? कृष्ण जैसा नहीं होगा। तो भगवान पीले रंग के हैं चैतन्य महाप्रभु। और क्या है? संगोपांगास्त्र पार्षदम, साथ में उनके अस्त्र क्या है? भगवान के अस्त्र हैं चैतन्य महाप्रभु के रूप में उनके पार्षद, उनके पार्षदगण नित्यानंद, अद्वैताचार्य, गदाधर, श्रीवास, हरिदास ठाकुर, अनेक पार्षद लेकर के अब प्रकट होते हैं। और फिर जब भगवान आते किस लिए हैं? यज्ञ संकीर्तन प्राय, यज्ञ को आगे बढ़ाने के लिए इस कलयुग का जो प्रेम धन है, गोले कोरा प्रेम धन हरि नाम संकीर्तन लेकर के भगवान आते हैं। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हाँ, और फिर आगे कहते हैं यजन्ते ही सुमेधसा, लेकिन इसका पालन कौन करेगा? सुमेधा। मेधा मतलब आप समझते हैं बुद्धि। तो जिसकी बुद्धि सुमेधा होगी, सही मायने में कार्य करती होगी, वो व्यक्ति इस यज्ञ का पालन करेगा, हरे कृष्ण महामंत्र का पालन करेगा। तो ये भगवान का युग अवतार है और एक भगवान का अवतार है छठा अवतार, जिसे कहते हैं शक्ति आवेश अवतार। भगवान की शक्ति को भगवान प्रकट करते हैं और फिर वो व्यक्ति कार्य करता है जो असंभव कार्य है। होता वो जीव है, लेकिन भगवान की शक्ति का आवेश होकर के ऐसे कार्य करता है। जैसे हम देखते हैं नारद मुनि असंभव कार्य करते हैं, प्रचार करते हैं, रात दिन भगवान के नाम का कीर्तन करते हैं, या परशुराम जी। और इसीलिए लोग ये प्रश्न पूछते हैं कि एक समय पर इतने अवतार क्यों हो जाते हैं। जैसे हम देखते हैं राम लक्ष्मण के जब स्वयंवर में जब वो जाते हैं तो वहां परशुराम भी आ जाते हैं। तो परशुराम और राम एक समय पर कैसे आ गए? क्योंकि भगवान तो कहते हैं यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारतस्य अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। मैं तो जब जब धर्म की हानि होती है तब आता हूं। तो एक समय पे दो अवतारों की क्या आवश्यकता? लेकिन एक भगवान का लीला अवतार है, एक भगवान का युग अवतार है और परशुराम जी भगवान के शक्ति आवेश अवतार है। तो एक समय पे भगवान के विभिन्न अवतार कार्य कर सकते हैं, Brahma विष्णु महेश के रूप में, मनवंतर के रूप में। तो हो सकता है कि अब आपको थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा होगा किस प्रकार से भगवान अपने आप को विस्तार करते हैं। तो ये बहुत ही बहुत ही ज़्यादा गुह्यतम अध्ययन करने की आवश्यकता है। जब हम शास्त्र की शरण ग्रहण करेंगे तो हमें ये साफ साफ नजर आ जाएगा कि सारे अवतार हैं, लेकिन इसके प्रमुख कौन है? भगवान श्री कृष्ण। आप देखिए कि अगर दीपावली पर हम कई सारी मोमबत्तियां लगाते हैं और उन मोमबत्तियों में हम देखते हैं कि प्रथम मोमबत्ती को लेकर के हम सारी मोमबत्तियों को जलाते हैं। आप कोई पूछे कि सबसे पहली मोमबत्ती कौन सी थी, तो हम सदा से बता सकते हैं कि जिस मोमबत्ती से हमने अनेकों मोमबत्तियों को जलाया या फिर अनेकों दियों को हमने जलाया। तो इस तरह से जो प्रथम है वो है भगवान श्री कृष्ण और उनके द्वारा सभी मोमबत्तियां जलाई जाती हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर प्रथम मोमबत्ती से अनेकों मोमबत्तियां जलाई गईं तो उन मोमबत्तियों में शक्ति नहीं है। उन मोमबत्तियों में भी उतनी शक्ति है जितनी कि प्रथम में है, लेकिन बाकी सब वो बाद वाली हैं। पहली प्रथम कौन है? जो पहली मोमबत्ती है। इसलिए एक है अवतारी और बाकी है अवतार। तो अवतारी कौन है? भगवान श्री कृष्ण। और राम, नरसिंह, वराह ये भगवान के अवतार हैं। तो हमें भगवान की अगर शरण ग्रहण करनी है तो हमें सदा ही भगवान के नाम का जप करना है और जानना है कि भगवान कौन है। भगवान है श्री कृष्ण। हरे कृष्णा।